हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। सो, अब आप लोगों के लिए एक एक राशि जो है साल भर के लिए मैं कर रही हूँ 2024 में। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए पार्टनर की फीलिंग्स और एक्शंस क्या होने वाले हैं, ओवरऑल एनर्जीज चेक करेंगे। ध्यान रखना रीडिंग अभी भी जनरल होगी, जरूरी नहीं कि सबके लिए रिजोनेट करे। और येस, मैं ये राशि के अनुसार कर रही हूँ। राशि कौन सी आपको देखनी चाहिए, देखो moon sign, sun sign, rising sign, जैसे चाहे वैसे आप अपनी जो है प्रेडिक्शन देख सकते हो। हाँ, कोशिश करो चंद्र राशि या नाम के अनुसार देखो, ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। नहीं पता कोई बात नहीं, डेट ऑफ बर्थ के अनुसार भी देख सकते हो, जैसे चाहे वैसे आप इसे देख सकते हो। किसी को अपनी सन साइन, मून साइन नहीं पता, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर सकते हो। अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो आपको जो जो भी राशि ऐसा लगता है कि यार ये मेरे पता नहीं क्यों मुझसे कनेक्टेड लगती है, तो आप उस राशि के अनुसार भी देख सकते हो। जो भी राशि से आपको एक कनेक्शन फील होता है। अब let's say जैसे कि मैं जो है डेट ऑफ बर्थ से लिब्रा हूँ और नाम से जो है मून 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 साइन के हिसाब से मैं धनु हूँ, तो भी पता नहीं क्यों मुझे एक कनेक्शन सा फील होता है, जैसे लियो राशि मुझे मेरे मेरी राशि लगती है। तो सिमिलरली आपके साथ भी होगा, अगर आपका मून साइन सन साइन आपको नहीं पता, पर कोई राशि आपको बहुत अट्रैक्ट करती होगी तो आप उस राशि के अनुसार अपनी रीडिंग देख सकते हैं। ये रीडिंग आपको अपने पार्टनर की राशि के अनुसार नहीं, अपनी राशि के अनुसार देखना है। आपके पार्टनर आपके लिए क्या फील करेंगे, उनकी आपके लिए एक्शंस क्या होंगी, हम वो चेक करेंगे। नेगेटिव पॉजिटिव जो भी होगा आपके सामने होगा। ध्यान रखना ये रीडिंग अभी भी जनरल है, पर्सनल कंसल्टेशन नहीं है, ये आपकी पर्सनल रीडिंग नहीं है। पर्सनल रीडिंग जब आप कराएंगे तब आपको ज़्यादा पता चलता है। और यस, मैं महीने महीने की भी रीडिंग आप लोगों के लिए पोस्ट करती रहती हूँ, तो आप महीने महीने की प्रेडिक्शंस भी चेकआउट कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा कोई अगर आपको जानकारी चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाती है और स्क्रीन पे मिल जाती है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। अब बारी है लिब्रा यानी कि तुला राशि वालों की। देखेंगे तुला राशि वालों के पार्टनर की फीलिंग्स एंड एक्शंस साल 2024 में उनके लिए क्या होंगी। Six of Pentacles, Ace of Cups, Three of Wands, Sun, Five of Swords, King of Swords, Emperor, Five of Wands, Three of Pentacles, Nine of Cups, bottom of the deck, Page of Swords. आपके पार्टनर क्लियरली साइंस दे रहे हैं, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius या लियो राशि के हो सकते हैं, ठीक है। ये साइंस बहुत स्ट्रांगली दिख रहे हैं। ओके, एरीज, लियो, साजिटेरियस हो सकते हैं, ठीक है। क्लियरली मुझे ये एनर्जीज दिख रही हैं आपके पार्टनर की। आपके पार्टनर पिछले कुछ टाइम से आपको लेकर बहुत सोच रहे हैं और कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी सिचुएशन दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में है, आप और उन, आपकी रिलेशनशिप में कोई थर्ड कोई थर्ड पर्सन इन्वॉल्व है।
जिसके साथ आपके पार्टनर बहुत एडजस्ट और मैनेज करते हुए नज़र आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं उस व्यक्ति को फोकस कर रहे हैं, पर बैक ऑफ the mind ये व्यक्ति आपको बहुत सोचते नज़र आ रहे हैं। रिसेंट पास्ट में ऐसा दिख रहा है कि ये व्यक्ति आपको याद तो कर रहे हैं लेकिन उस थर्ड पर्सन के पा, पास ही कहीं ना कहीं है इस वक्त, आपसे अप्रोच में नहीं, आपसे कांटेक्ट में नहीं, आपको लाइक इनके तरफ से ज़्यादा अपडेट नहीं मिल रही है कि इनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। इस समय ये व्यक्ति आपके लिए बहुत दयालु भाव रखते हुए नज़र आ रहे हैं, यानी कि इनको लग रहा है कि इस रिश्ते में जो भी हुआ उसमें काफ़ी गलती इनकी भी थी और आपकी भी थी, दोनों इक्वल ही रॉन्ग थे और किसी तरीके की अंडरस्टैंडिंग भी इनके अंदर आती नज़र आ रही है। इस रिश्ते को ये समझते हुए नज़र आ रहे हैं, जहाँ पे ये सोच रहे हैं कि यार जो भी था इस रिलेशनशिप में दोनों की तरफ से था, अब हम दोनों को ही मिलकर इस रिश्ते को बेहतर करना पड़ेगा, ऐसी एनर्जी है। ये इस वक्त अपनी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पे भी बहुत फोकस कर रहे हैं, अपने माता पिता को बहुत केयर कर रहे हैं, उनकी सेवा कर रहे हैं, अपने आसपास बहुत ज़्यादा ग्राउंडेड और हम्बल नज़र आ रहे हैं या नज़र आ रही हैं, लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं। काफ़ी ग्राउंडिंग एनर्जी है इनकी, जहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये व्यक्ति सबके बारे में सोच रहे हैं, but on the other hand ये आपके बारे में भी सोच रहे हैं। इन्हें लग रहा है जो भी हुआ है वो एक तरह से गलत हुआ है, नहीं होना चाहिए था ये सब। एक एक बोलते ना कि ऐसा नहीं लग रहा है कि ये गलती फील कर रहे हैं, इन्हें लग रहा है कि दोनों ही ने ही कुछ गलत एक्शंस ले लिए जिसमें चीज़ें बिगड़ गई। तो ये कहीं ना कहीं रियलाइजेशन से गुजर रहे हैं। इनका माइंड आपसे दूर रखने को रहने को कह रहा है, यानी कि इनके माइंड से मुझे दिख रहा है कि ये व्यक्ति आपसे दूर रहने का सोच रहे हैं और सोच रहे हैं नहीं मुझे इससे बात नहीं करनी चाहिए। अब लाइक खुद को बहुत स्ट्रिक्ट रखा हुआ है इन्होंने कि नहीं यार मुझे इस इंसान के कम्युनिकेशन में नहीं आना चाहिए, दिस इज़ नॉट राइट, अगर मैं इसके कम्युनिकेशन में आए आऊँगा या आऊँगी तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स फिर से क्रिएट हो सकती है या हम दोनों फिर से उस चीज़ का सामना करेंगे जो हमने पास्ट में फेस किया है। और दिल में कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है कि इस व्यक्ति ने आपको अपने दिल से निकालने का प्रयास करना शुरू कर दिया है। ये व्यक्ति आपको अपने दिल से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, पूरे प्रयास में लगे हुए हैं जहाँ पर ये आपकी तरफ ना देखें, आपको ना फोकस करें और कहीं ना कहीं आपको भूलने का प्रयास चल रहा है। आपसे ऐसी एनर्जी है जहाँ पर आपसे डिस्कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं, कोल्ड है, डिस्कनेक्शन है, अपनी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पे ज़्यादा ध्यान देना चाहते हैं। पर क्या ये व्यक्ति आपके लिए बुरा सोचते हैं? तो मुझे क्लियरली लग रहा है ये व्यक्ति आपके लिए बहुत अच्छा सोचते हैं, अच्छी सोच रखते हैं। इन्हें लगता है कि जो भी हुआ दोनों की मिस्टेक है और ग्राउंडेड एनर्जी है, आपके लिए बहुत सम्मान है इनके मन में, बट कहीं ना कहीं इनको लग रहा है कि नहीं अब मुझे इससे बात नहीं करनी, कुछ भी हो जाए। बहुत इश्यूज़ फेस किए आप दोनों ने जिसकी वजह से आपके पार्टनर अब आपके कॉन्टैक्ट में नहीं आना चाहते। ऑब्स्टेकल क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि इनकी लाइफ में ये खुद को आ, अपने इमोशंस को ज़्यादा चुन रहे हैं, काफ़ी इमोशनल होते नज़र आ रहे हैं। तो आपके पार्टनर काफ़ी इमोशनल होकर कुछ फैसले कर रहे हैं जिसकी वजह से चीज़ें बिगड़ रही हैं आप लोग दोनों के बीच में। और ऑब्स्टेकल क्लियरली दिख रहा है कि अपने फ़ायदे नुकसान में अपना फ़ायदा ढूंढ रहे हैं, इनको लग रहा है कि वहाँ रहने में फ़ायदा ज़्यादा है। तो यहाँ पर मुझे क्लियरली आपके पार्टनर अपने बेनिफिट्स के बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर अपकमिंग इवेंट में देर आर चांसेस कि ये व्यक्ति आपको वापस अप्रोच कर सकते हैं। लेट्स सी, सन की एनर्जी को क्लैरिफाई करें।
Seven of wands, hangman. Yes definitely आपके पार्टनर आपके पास वापस आते हुए नज़र आ रहे हैं और ये नेक्स्ट थ्री मंथ्स के अंदर होगा। अगले तीन महीनों के अंदर आपके पार्टनर आपके वापस कांटेक्ट में आ सकते हैं, क्योंकि क्लियरली मुझे दिख रहा है कि व्यक्ति आपको वापस से आकर अपने इमोशंस, अपने मन के भाव सब कुछ आपको एक्सप्रेस करने वाले हैं, आपको अपनी फीलिंग्स बताएंगे। अभी तक ये व्यक्ति बहुत डिफेंसिव है, अभी तक ये फ़िलहाल कोशिश में ऐसे हैं कि ये नहीं चाहते कि आप इनको इनके बारे में कुछ पता कर सकें या आप इनके कांटेक्ट में आए, ये आपसे दूर भाग रहे हैं। इस समय ऑलरेडी एडिक्शन है आपको लेकर, सोच विचार है, बैक ऑफ द माइंड बार बार आपके बारे में सोच रहे हैं, जैसे कोई सपने देख लेना, बार बार आपका थॉट आ जाना, इस तरीके की सोच है जहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि ये व्यक्ति आपको अपने दिमाग से नहीं निकालते। लेकिन यस, इनको लग रहा है कि दूर ही रहना है। यहाँ पर ईगो भी क्लियरली दिख रही है कि ईगो भी है, कुछ इश्यूज़ है जहाँ पर गलती मानना भी सही नहीं लगता है, इन्हें लगता है कि गलती मानना बेवकूफ़ी है। बट अपकमिंग इवेंट्स में मुझे नेक्स्ट थ्री मंथ्स में ही, कुछ लोगों के लिए दिसंबर में ही हो जाएगा, कुछ लोगों के लिए नेक्स्ट थ्री मंथ्स के अंदर ही मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर आपको वापस अप्रोच करेंगे और ये आपको अपने मन की भावना एक्सप्रेस करेंगे और कहीं ना कहीं बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको शेयर करेंगे, बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे जो आपने कभी सुनी नहीं, बहुत सारी एक्सप्लेनेशन आपको इनसे मिलने वाली है। एज ऑफ नाउ ये अपनी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। इन्हें लग रहा है कि इनके ऊपर कुछ जिम्मेदारियां हैं परिवार की, लोगों की, जिसे इन्हें पूरा करना है। ये अपने लिए बहुत स्ट्रिक्ट हो गए हैं। लाइक ऐसा लग रहा है कि जैसे कि अपने मान सम्मान, सोसाइटी इमेज, फैमिली सब के बारे में सोच रहे हैं। पर अपकमिंग इवेंट में कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है कि ये व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ आपको लेकर कंसर्न रहेंगे, आपके बारे में सोचेंगे। करंट एनर्जी में क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि इस व्यक्ति के लिए बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड एनर्जी बनी हुई है। लड़ाई झगड़े, एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाना, इश्यूज़ होना, और ये कहीं ना कहीं इनकी फैमिली में या बाहर इनकी वर्क प्लेस पे हो रहा है। कहीं ना कहीं मुझे दिखाई दे रहा है कि ये इस वक्त बहुत ज़्यादा स्ट्रेस का सामना कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। और स्पेशल चीज़ ये मुझे फैमिली में ही लग रहा है, मुझे क्लियरली दिख रहा है कि फैमिली में ये इश्यूज़ हो रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस का सामना कर रहे हैं। बहुत से लोग हैं जो इनके ऊपर उंगली उठा रहे हैं, बहुत से लोग हैं जिनको आ, इनको लेकर लाइक कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर रहे हैं और ये उनका सामना कर रहे हैं। ऑलरेडी इनको कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, आसपास बहुत ज़्यादा जगलिंग है, जैसे हर कोई फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है और ये ऑलरेडी ये सब चीज़ें देख पा रहे हैं। बट वेरी सून ये व्यक्ति आपकी तरफ अप्रोच, अपना दिल, अपना अपना प्यार आपकी तरफ लाएंगे, ऐसी एनर्जी क्लियरली दिख रही है। यहाँ पर आपके पार्टनर कहीं ना कहीं इस साल चाहेंगे कि आप दोनों मिलकर टीम वर्क करें, यानी कि आप दोनों एक होकर एक दूसरे को समझने की कोशिश करें, आप इनकी बात समझ लें, इनके टर्म्स एंड कंडीशंस को मान लें, यानी कि इनके साथ मिलकर प्रयास करें और इस रिलेशनशिप को ब्यूटीफुल बनाएं। यानी कि इस साल की प्रयास उस साल 2024 में क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर ऐसा प्रयास एक्सपेक्ट करेंगे कि आप दोनों मिलकर टीम वर्क करके इस रिश्ते को बेहतर बनाएं। इवन चांसेस बहुत स्ट्रांग है कि आपके पार्टनर ये चाहेंगे कि आप दोनों साथ काम करें, तो काम की भी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। चांसेस बहुत स्ट्रांग है कि आपके पार्टनर चाहेंगे कि आप दोनों साथ काम करें। यहाँ पर अपकमिंग इवेंट में साल 2024 में आपकी विश फुलफिलमेंट दिखाई दे रही है। लेट्स सी विश फुलफिलमेंट क्या होगी। नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें।
Nine of Swords, Nine of Pentacles, the Moon. Okay, clarify Nine of Cups please. आपके पार्टनर वाकई एक ऐसी सिचुएशन में आएंगे जहां पर इनको डिसाइड करना पड़ जाएगा आर या पार। विश फुलफिलमेंट क्लियरली दिख रहा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन के लिए हो जाएगी, यानी कि डिसाइड करना पड़ जाएगा कि आपको चुने या किसी और को। दो लोगों के बीच में चुनाव का कहीं ना कहीं स्थिति बन जाएगी जहां पर ये चांसेस बहुत स्ट्रांग है कि आपको चुन सकते हैं, बहुत स्ट्रांग चांसेस है। कहीं ना कहीं दुविधा बनेगी क्योंकि ऑलरेडी ये कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में है। ये किसी तरीके की ऐसी एनर्जी में आएंगे जहाँ पर इन्हें लगेगा you are the right one, आप इनके लिए सही हो और इनके आसपास के लोग इनके लिए राइट नहीं हैं। क्लियरली इनके एक्शंस में मुझे इमेच्योरिटी भी बहुत दिख रही है इस साल, साल 2024 में। तो चांसेस बहुत स्ट्रांग है कि आपके पार्टनर बार बार आएंगे जाएंगे, अचानक से गायब हो जाएंगे। आपको बहुत पेशेंस रखना पड़ेगा अपने पार्टनर को लेकर, क्योंकि क्लियरली मुझे दिख रहा है कि इस साल आपके पार्टनर आर या पार की सिचुएशन खड़ी कर देंगे कहीं ना कहीं। अब यहाँ से पार आप भी हो सकते हो या वो भी दूसरे सामने वाला भी हो सकता है, बट डिपेंड करता है आपके एक्शंस पे। क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है इस साल आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। ये व्यक्ति ऑलरेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट है और ये कहीं ना कहीं डिसीजन आपके फेवर में कर सकते हैं। ऐसी एनर्जी बहुत स्ट्रांगली दिख रही है। कहीं ना कहीं ये थर्ड पर्सन को लेकर थोड़े से हर्ट होंगे और कहीं ना कहीं उनसे डिस्टेंस लेने की प्रयास में या एनर्जी में आते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। तुला राशि वालों, रीडिंग पसंद आई आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, ढेर सारा प्यार दे सकते हैं। उसके अलावा अन्य कोई जानकारी चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही। Bye, take care, Om Sai Ram.